मेश आज वाड़ी पर सयम रखे इसने ही जनों के साथ किसी बात पर विवाद हो सकता है आई की अपेक्षाव वै अधिक रहेगा किसी उलजन में दिन गुजरेगा सुवास्त के प्रती जागरुक रहें दुपहर के बात का समय आप के लिए अनकूल रहेगा आप नए काम का आरम कर सकेंगे व्रश्य ग्रह एवं संतान संबंदी शुब समाचार आपको मिलेंगे पुराने और बच्पन के दोस्तों से मुलाकात हो सकती है कोई नए दोस्त मिल सकते हैं वैपार में किसी तरह का लाप होगा दोपहर के बाद रिष्टों में जरा संभल कर चले पूझी निवेश में साबधानी बढ़ते मिथुन आज का आपका दिन लापकारी है पारिवारिक और प्रोफेशनल दोनों शेत्रों में आपकी प्रतिस्टा में व्रद्धी होगी घर परिवार में आनंद का वातवरन आपको खुश रखेगा सुआस्त भी अच्छा रहेगा वेपार में लाप होगा बहुत दिनों से अटके सरकारी कामों में सफलता मिलेगी करक आज के दिन बौद्धिक काम, नए श्रजन और साहितिक गतिविदी में आप उलजे रहेंगे नए काम की शिरुवात कर सकते हैं किसी धार्मिक यात्रा का आयूजन हो सकता है वेपार में लाप का अफसर मिलेगा आज आपको कार्याले और वेपार में थोड़ा सम्हल कर चलना होगा सिंग आज कोई नया काम शुरू कर सकते हैं पिता से आपको लाप होगा जोतिश और अध्यात्मिक विश्यों में आपकी रुची बनी रहेगी अपनी वाणी और विवहार को सयमित रखना आपकी हित में ही रहेगा आज आपकी नौकरी और विवसाय में रुची बढ़ेगी आज सुवास्त का ध्यान रखें कन्या सुभा का समय दोस्तों के साथ घूमने फिर्ने खान पान एवर मनुरंजन में बीच सकता है तुला आज त्रड मनोबल और आत्न विश्वास के साथ हर काम को आसानी से बना पाएंगे ग्रस्त जीवन में सुख और श्वांती बनी रहेगी श्वारिडिक सुवास्त अच्छा बना रहेगा सुभाब में उगरता हो सकती है इसलिए वाड़ी पर सयम रखें दुपहर के बाद आप मनुरंजन के और जादा बढ़ेंगे व्रश्चे मानसिक रूप से आप में भावुकता की मातरा अधिक रहेगी किसी बात को लेकर जादा विश्लित ना हो विध्यारती आज अभ्यास और करियर के मामली में सफलताफ राप्त कर सकेंगे अपने कल्पना श्वक्ती से साहित्र स्रजन में आप नवीनिता ला पाएंगे घर के वातावरण में सुक्ष्वांती बनी रहेगी धनू पारिवारिक श्वांती बनाए रखने के लिए निर्थक वाद विवाद ना करें माता का स्वास्त खराब रहेगा धन और प्रतिस्टा में हारी हो सकती है दोपहर के बाद आपके सभाव में भावुकता बढ़ सकती है आपकी रचनात्मक्ता में सकरात्मक व्रद्धी होगी मकर आज कोई महतवपूर्ट डिसीजन आप ले पाएंगे मित्रों और प्रिये पात्र के साथ मुलाकात सुखद होगी कोई छोटी यात्रा का आयोजन हो सकता है भायों के साथ सम्मंदों में निकटा आएगी दुपहर के बाद अरिचिकर घटनाओं से आपका मन अस्वस्त रहेगा कुम आज क्रोध और वाणी पर सयम बढ़ते नकरात्मक विचार से आपका मन दुखी हो सकता है खान पान में भी सयम बढ़ते दुपहर के बाद आप वैचारिक इस्थिता के साथ सभी कारियों को आसानी से पूरा कर पाएंगे मीन आज आपके घर में धार में कारे होंगे परिवार में आनंद में वातावरन रहेगा काम में सफलता मिलेगी शारिडिक और मानसिक सुवस्त का ध्यान रखे नई काम के लिए दिन शुब है दुपहर के बाद आपके सभाव में क्रोत अधिक रहेगा